नमस्कार हिमाचल के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है मैं हूँ गौतम ठाकर राजसरकार के वे तमाम लोगों को लेकर राजसरकार और भारत सरकार के बीच टक्राफ की स्थिति उत्पन हो गई है भारत सरकार ने हिमाचल सरकार द्वारा उठाय जाने वाले रिणों की सीमा को कम कर हिमाचल प्रदेश को आर्थिक संकट के मोहाने पर लाकर खड़ा कर दिया है मुख्यमंत्री सुखवंदर सिंग सुखू ने इस मामले में वितमंत्री निर्मला सीता रमन से मुलाकात कर कड़िया पत्ती जताते हुए रिण लेने की स्थिती को यथावत बनाये रखने की गुहार लगाई है लेकिन भारत सरकार के तेवरों को देख कर ऐसा लगता नहीं है कि हिमाचल को भारत सरकार अतरिक्तरन उपलब्द करवाने के मूड में है ऐसे में हिमाचल सरकार के लिए अधिक संकट खड़ा होना स्वभाविक है जिसे देख अब ये अनुमान लगाया जा सकता है कि यदि प्रदेश के वित्या हलात ना सुधारे गए तो हिमाचल के विकास में ना किवल बाधा खड़ी हो सकती है बलकि करमचारियों और पेंशन भोगियों को दिये जाने वाले एरियर की रहा में कांटे बिच सकते हैं बहुत ही समवीदन्शील ये मामला है क्योंकि पूरे फानांस से राज्य की आर्थकी से जुड़ा हुआ मुद्दा है तो इस पर जाधा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे स्थाने संपादक विजपुरी जी चुड़ गए हैं नमस्कार सर यह पैसे का जो लफड़ा है य देखे ओठोम पिछले विध्य वर्ष तक जब भाजपा की सरकार राजय में सताने थी उस समय तक हिमाचल सरकार की जो रो रिन लेने की जो सीमा थी वो उठा सकी किसी से राजय सरकार का गुणारा हों थी बचानक ये निडिनमे ले लिया इसका रिक है цел angaता है है कि राज्या सरकार को जो रिन दिये जाते थे जो 14500 क्रोड़ रुपे के रिन लेने की सीमा थी उसे पच्पंसो क्रोड़ रुपे की कटोती कर दी गए है यानि कि अब हिमाचल सरकार सिर्फ 9000 क्रोड़ रुपे तक के रिन भी एक साल में उठा पाएगी ऐसे में पच्पंस रुपे इसो क्रोड़ रुपे की कटोती बहुत बड़ी होती है और बहुत ऐहम है इसके इनावा एन पी एए के तहथ जो पैसा करमचड़ियों का प्रोड़न्ट के रूप में C.P.F के रूप में जमा होता था बारस सरकार के पास उसको लेकर भी उसके अगेस्ट भी बार तो हिमाचल सरकार को आने वाले समय में कम्भीर परस्थितियों का सामना करना पर सकता है तो सर एक चीज यहां पर क्योंची शुरुआत से सुखु सरकार यह चीज कहती है कि 75,000 करोड की देंदारी अभी तक हिमाचल के सर पर है हिमाचल प्रदेश के सर पर है हर एक नागरे के ओपर जो हजारों रुपे की देंदारी अगर हिसाब किताब लगाया जाया तो इतनी पड़ जाती है लेकिन क्या अभी हिमाचल स्थिति में है कि वो और रिंड जो है वो ले सके देखे गुतम असी के दशक तक मैं ये भी कह सकता हूँ कि असी अंत तक यानि नबे दशक के पहले वर्ष से एकानमे से पहले जब से हिमाचल परदेश का गठन हुआ तो हम लोग अक्सर ये कहा करते थे के हिमाचल परदेश केंद्रिया विसाकियों के उपर खड़ा है और हिमाचल केंद्रिया विसाकियों पर ही निर्वर करता है तो केंद्र जो सहायता देती है उसी से हिमाचल सरकार की सत्था चलती है उसी से ही हिमाचल का गुजारा होता है 1991 के बाद मैं यह कह सकता हूँ कि 1991 के बाद हम लोग यह कह सकते हैं यह दावा कर सकते हैं कि हिमाचल प्रदेश रिनो की विसाकियों पर खड़ा होता है और रिन उठाता है तो हिमाचल सरकार का बुजारा होता है यही कारण है कि 1991 में जब पहली बार जो मेरे ज्यान में है, 1995 में हिमाचल सरकार को 185 क्रोड रुपे का प्रिंट भाना पड़ा था, यह वित्या का तभी कहा जा सकता है, 185 क्रोड रुपे के रिनों के बोज़तले हिमाचल सरकार दब गई थी 1991 में, जो 223 आते आते, अब लगवा 75,000 क्रोड क्या, अब आठ भाना प्रोड रुपे से उपर कह सकते हैं, 80,000 क्रोड रुपे से उपर के रिनों हिमाचल सरकार उठा चुकी है, और लगाता रही है, वित्या गाटा बढ़ता जा रहा है, करमचारियों का बेतन देना हो, पैंशन का बबटान करना हो या फिर अन्या विकास आत्मा कारे हो, यह सबी कुछ रिनों पर निर्वर करते हैं, और इसके लिए हिमाचल सरकार एक महीने में ना सही, हर दूसरे महीने तो रिन उठाने के लिए मजबूर ही है, और इसे उठाना पड़ता है, यही कारणा है कि आप देक विशे शेक्या, अब यह कहने को मजबूर हो गए है, कि यदि रिन ना मिले, तो हिमाचल सरकार की विट्यस्तिकी डगमगा सकती है, विकास के कही गारे आप खारे हो में बादा आपा सकती है, और आना वाला समय हिमाचल सरकार के लिए संखटबूर नों हो सकता है, जी को तूसर, यह कि यह हटेंगी, कभी तो हिमाचल प्रदेश को अपने कदमों पर अपने पैरों पर खड़ा होना होगा, और वो वक्त कब आएगा, क्योंकि इतने सालों से लगातार केंदर की सहायता पर प्रदेश जो है, वो चल रहा है, नया प्रदेश बना होता है, समझ में आता है, ले मुश्यमंद्धिश प्रदेश को का आवाहन है, और वो करक देंगे है, उनके परियास भी जारी है, उनका ये दावा है, कि वो वेवस्ता परवर्तन करेंगे, और उस वेवस्ता परवर्तन में उनका ये सपना है, जिसके लिए हिमाचल का हर नागरिक कामना भी करता है, कि उनका ये सपना है कि हिमाचल को आतम निर्बर बनाया जाए उनका ये भी सपना है कि हिमाचल परदेश को देश के समरीद राजियों में से एक नहीं बलकि सबसे समरीद राजियों के रूप में विक्सित किया जाए तो यदि ऐसा होता है उनकी योजने आने वाले समय में क्या राह में रोडे अटका दिये हैं, कांटे बिचाती हैं और उनकी राह बहुत कठिन हो गई है, ये डगर अब आसान नहीं रही है, विकासा अत्मक कारिया प्रवाविट को सकते हैं, उसके लिए रिनों की अवश्यक्ता होगी, जो अगर भारत सरकार ने हिमाईतल सरकार को अप काबला करने के लिए अभी कष्ष्यवासियों को भी ठयार रहना होगा और रज्य सरकार को भी त्यार रहना होगा। जी, गोतुम। अभी उनकी चार साल की एक खल्पना है। और उसके लिए योजने बनाई जा रही है। तो धरहतल पर आपका तज्वर्बा क्या कहता है सरकी जर्थ क्या ये चार साल में मुम्किन है। खोतल अगर एक निश्बक्ष पत्रकार होने के नाते अगर मैं तो मुझे नहीं लगता है कि चार साल में कर्जों से निपका जासकता है या ऐसी परस्तितियों में राज्या को लाया जासकता है कि हिमाचल सरकार को रिन लेने की आवश्यक्ता ना पड़े और हिमाचल सरकार आतम निर्बर हो जाए ऐसा मुझे आज की पस्तितियों में देखता नहीं है लेकिन अगर मुक्या मंतरी शुक्विंदर सिंग सुकू ऐसा दावा करते हैं तो निश्ची तोर पर उनके सामने उन उन्होंने अपनी राया़्य होगी बड़े जो योजनाकार होंगे जोनों ने कहा होगा कि एगर आप ऐसी योजनाeping अबनाते हैं तो हिमाचल सरकार के लिए जो है रास्ते आसान हो सकते हैं लेकिन चर्टा इस मुठे पर जो हो जितनी अवशक है कि किया हीमाचल आथम नर्बर होगा? अग्या एक इस बात पर भी होशक है खोतब्जिक किया बाहरे सरकार का हीमाचल सरकार के प्रति रवीया कैसा है? क्या ये रविया एक ऐसा रविया है जो एक गैर बाजपा सरकार ये प्रती होना चाहिए ये मुझे ऐसा लगता है कि यहां संकर ठड़ा हो सकता है कभी भी भारजपा का शीर स्नेत रतव ये नहीं चाहेगा कि हिमाचल में जो बाजपा को पराज़ित कर सरकार सब्में आई है केंदर की इतनी उदार सहाथा मिले कि वो तो सही तरीके से चलती रहें उसके रास्ते आसान रहें कि इसके इनय राजीयों के साथ मुझे इसके इसके इलाबा कोई और चीज नहीं आरही है कोई कारण भी नहीं बताया गया है जिसके वज़ा से यह भाज आए कि हिमाचल सुराइब के रिनों में इस कारण को टोटी कर दी है लेकि खुत्म सबसे बड़ा मुद्दा चुनावों के दौरान था करमचारियों को पेंशन दिये जाने तो चुनावों के दौरान बाजपा इस बात से पीचे हक्टी रही कारण में बचट च्ड़ कर आगका है अब बाजपा ये दावाए शूरू से ही करती है राजस्तान में भी किया गया है चардन में लीनिया है, और हिमाचल में भी कर रही है, कि पेंशन कहां से दी जाएगी, पेंशन के लिए पैसा कहां से आएगा, पेंशन देना संबब नहीं होगा, और मंतरी का ये दावा है, कि हम करेंगे, हम देंगे, और अभी हाली में अभार रहनी भी हुई है, ऐसे में रिधिया करना होगा तब ही पेंशन के रास्टे खुलेंगे हमाचल सरकार ने अब तक जो भी सार्थ तक प्रयास किये हैं उन में रोड़े अटकाई गए हैं अटकते रहे हैं इमाचल सरकार का ये प्रयास था कि वाटर सेस्ट लगा कर चार हजार करोड़ रबे अत्रिक दोर पर कमाए जाए उसे पंजालता हर्याना ने रोड़े अटका दिया हैं भारत सरकार भी हमाचल के सास्थ नहीं हैं तो ऐसे में वो चारह हजार करोड़ रबे की आमदनी का जो सूर्स था वो बहुत कम हो गया है चारह हमाचल की प्रयोजने उस पैसे का मुक्तान भी करती हैं तो बहु प्रयोजने का कि ये नहीं है अब जैसे सीपी अब का पैसा वापस लाने की बात है तो उसके लिए बारत सरकार ने स्पश्ट पर मना कर दिया है कि नो जार कुछ फ्रोड़ रबेया हमाचल को नहीं दिया जाएगा तो उसके सीधे कारण है क्योंकि वो पैसा करमचारियों क है उसके लिए करमचारी खुदवा खुद उसकी मांग कर सकते हैं वो अपना ही कर सकते हैं कि उनकी बविश्य निदी का पैसा उने वापस कर दिया जाए तो उसको कब बारत सरकार के हमाचल सरकार के खाते में जबा करवाएगा इससे आरत की कोई बहुत जल्दी सुदरने वाली नहीं उस एक लंबा समय लग सकता है लेकिन कहीं ऐसा नहों कि जो मापना अपना जा रहे हैं जिन रास्तों पर हमाचल सरकार चलना चाहती है उसके रास्ते में कांटे इतने बिचे के आने वाना समय जो है हमाचल सरकार के लिए दुगदा पूर्न हो जाए तो यह एक पहलू है जिसे हमाचल सरकार को देखना हो है शुक्रिया सर तमाम जानकारी के लिए हमायर साथ जुड़ने के लिए क्योंकि बहुत ही संवीदन शील मामला और बहुत ही बहतरीन तरीके से आपने तमाम जानकारियां थी अब देखने यह होगा कि क्या हिमाचल की आर्थकी समय के साथ सुधРЕ की आव जो रिंड का बूझ लगातार एक पहाड की तरह हमाचल के उपर बढ़े जा रहा है क्या वो वक्त के साथ कम होगा क्योंकि रिंड की जो तलवार है रिंड जो मिलने की आस थी वो अब जो है कम हो गई है अब कहा जाए कि कहीं कहीं न कहीं केंडर आनकानी करता हूँ नजर आ रहा है और अगर रिंड नहीं मिलेंगे वो बेसाखी जो है उस साथ नहीं देगी तो हिमाचल आगे कैसे बढ़ेगा ये सबसे बड़ा सवाल है तो इसके लिए ना सर्फ सरकार को राज्य सरकार को बलकि आम जंता को भी तैयार रहने की जरूरत है मुश्किल वक्त के लिए और अपने आपको मजबूत करने की जरूरत है खलाल के लिए हिमाचल के प्राइम टाइम में इतना ही मुझे यानि गौतम ठाकर को दीज़े इजाज़त और हिमाचल के खास खबरों के लिए बने रहे हिमाचल टोड़े के साथ